अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी shahi paneer की रेसिपी। बिल्कुल बावर्ची स्टाइल बनाएंगे हम और ये बहुत ही इजी और बहुत delicious बन के रेडी होगी। तो चलिए इसकी रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो shahi paneer बनाने के लिए हम यहाँ एक वेसल लेंगे और उसमें पानी गर्म करेंगे। और यहाँ पे मैंने टमाटर लिया है, उसे पीछे से ऐसे कट किया है प्लस साइन में, इसे हम पानी में उबालने रख देंगे। तो यहाँ पे मैंने दो बड़े टमाटर का इस्तेमाल किया है और इसे हम तीन से चार मिनट के लिए उबाल लेंगे। और अब हमें टमाटर की स्किन निकालनी है। ये देखिए कितनी ईजिली इसकी स्किन निकल रही है। और अब हम इसे एक साइड में रख देंगे। और अब हम एक पैन ले लेंगे, उसमें ले लेंगे हम ऑयल। टू से थ्री टेबलस्पून ऑयल ले लेंगे। और इसमें हम डाल लेंगे तीन medium size के रफली स्लाइस्ड प्याज। और साथ में हम डाल लेंगे साबुत लाल मिर्चें। यहाँ पे मैंने पाँच से छः साबुत लाल मिर्च इस्तेमाल किया है। और साथ में ले लेंगे पंद्रह kaju. प्याज का कलर हल्का सा चेंज हो जाए बस तब तक हम इसे फ्राई करेंगे। तो यहाँ पे देखिए प्याज का कलर चेंज हो चुका है। बस इससे ज़्यादा हमें फ्राई नहीं करना है, वरना जो ग्रेवी हम बनाएंगे वो मीठी बनेगी। और इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे और इसे थोड़ा ठंडा करके हम इसे मिक्सी के जार में डाल लेंगे। तो यहाँ पे हम टमाटर भी ले लेंगे और साथ में जो हमने प्याज फ्राई किए थे वो भी हम डाल लेंगे। इसका हमें एक फ़ाइन पेस्ट बना लेना है। तो ये देखें, इसका मैंने एकदम फ़ाइन पेस्ट बनाया है। और अब एक पैन ले लेंगे, वही पैन आप इस्तेमाल कर सकते हो, और उसमें हम डालेंगे ऑयल। और अगर आपको बटर या घी में बनाना है तो आप वो भी यूज़ कर सकते हो। मैं यहाँ पे हाफ़ ऑयल ले रही हूँ और हाफ़ बटर। और इसमें डाल लेंगे वन टीस्पून काला ज़ीरा, जिसे हम शाही ज़ीरा कहते हैं। और शाही ज़ीरा को हम क्रैकल होने देंगे। और अब हम इसमें डाल लेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट टू टेबलस्पून। और इसे हम एक मिनट के लिए अच्छे से भून लेंगे ताकि इसमें कोई कच्ची स्मेल ना रहे।
और अब हम इसमें मिक्सचर डालेंगे जो हमने तैयार किया था टमाटर, प्याज और kaju का। और उसी मिक्सी में थोड़ा सा पानी डालकर वो भी हम साथ में डाल लेंगे ताकि पूरा मसाला हमें मिल जाए। और इसे दो से तीन मिनट के लिए भून लेंगे क्योंकि हमारा प्याज ऑलरेडी भून चुका था। और अब हम डाल लेंगे वन टीस्पून लाल मिर्च का पाउडर, वन टीस्पून Kashmiri लाल मिर्च का पाउडर और वन टीस्पून हल्दी पाउडर। और इसे हम चला लेंगे और साथ ही में हम डाल लेंगे नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा। और अब इस स्टेप पर हम डालेंगे khoya. अगर आपके पास khoya अवेलेबल नहीं है तो आप 50 से 60 ग्राम paneer को कद्दूकस करके वो डाल लीजिए, क्योंकि वो भी सेम टेस्ट और फ्लेवर देगा। और ये डालने से जो हमारा ग्रेवी है वो बहुत क्रीमी बनता है। तो इसे एक से दो मिनट के लिए चलाते रहिए और इसे साथ साथ में मैश भी करते रहिए, तो वो क्रीमी टेक्सचर आ जाएगा उसमें। तो आप देख सकते हो ग्रेवी का जो कलर है वो भी लाइट हो चुका है। और अब हम इस स्टेप पर डाल लेंगे वन टेबलस्पून कसूरी मेथी। इससे paneer में खुशबू बहुत अच्छी आती है, तो इसे आप मिस मत कीजिएगा। अब हम डालेंगे एक सीक्रेट Ingredient, वो है वन टेबलस्पून केचप। जी हाँ, इससे बहुत टेस्टी लगता है और ये वही फ्लेवर देगा जो बावर्ची स्टाइल होता है। और इसे हम ग्रेवी में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और यहाँ पे मैंने 400 ग्राम्स paneer लिया है जिसे मैंने क्यूब्स में कट किया है। और अगर आप चाहें तो फ्राई करके भी डाल सकते हैं और इस स्टेप पर अगर आपको चाहिए तो आप मटर भी डाल सकते हैं। और अब हम डालेंगे टू टेबलस्पून fresh cream. अगर आपके पास घर में जमी हुई मलाई है तो आप वो भी डाल सकते हैं। और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और साथ में हम ले लेंगे वन कप दूध, वो भी हम डाल लेंगे। और अगर आपको चाहिए तो आप दूध की जगह पानी भी डाल सकते हैं, कोई मसला नहीं है। और साथ में मैं थोड़ा स्प्रिंकल कर रही हूँ Garam masala powder. बिल्कुल बावर्ची स्टाइल shahi paneer तैयार हुआ है हमारा। और अब हम डालेंगे हरा धनिया, उसे चॉप करके डाल लेंगे। और अब हम इसे सर्व कर लेंगे। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बावर्ची स्टाइल shahi paneer। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।